Hello guys, welcome to my channel. एक बहुत ही ज़्यादा एम्बेरसिंग प्रॉब्लम है जो हम सबको फेस करनी पड़ती है, चाहे लड़के हों चाहे लड़की, वो है हमारे private part की स्किन का डार्कर होना। जैसे जैसे हमारी एज बढ़ती है हमारा जो private part है वो डार्कर शेड में आने लगता है। बहुत सारे कारण हैं इसके पीछे, जैसे कि हार्मोनल चेंजेस की वजह से हो जाता है, या फिर टाइट क्लोथ्स पहनने की वजह से हो सकता है, पसीने की वजह से हो सकता है, रैशेज़ की वजह से हो सकता है, और भी बहुत सारे कारण हैं। तो आज की वीडियो में हम ये जानेंगे कि नेचुरली घर पे हम अपने private part की डार्कर स्किन को कैसे हम लाइट शेड में ला सकते हैं बिना किसी एक्सपेंसिव प्रोडक्ट्स को यूज़ किए। तो वीडियो इंपॉर्टेंट है, वीडियो को एंड तक देखिएगा। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले है योगर्ट। जो योगर्ट है हमारा वो एक नेचुरल ब्लीचिंग एजेंट का काम करता है। आ, साथ ही साथ में अगर हमारी इरिटेट स्किन हो रही है उससे भी हमारे को रिलैक्स फील होता है। साथ ही साथ में आपको इसको यूज़ कैसे करना है, आपको 10 से 15 मिनट तक इसको लगा के रखना है। उसके बाद आपको वार्म वाटर से अफेक्टेड एरिया को जो है सिंपली वॉश कर लेना है। नेक्स्ट वन इज़ बेसन। बेसन का आपको पेस्ट बनाना है। पेस्ट कैसे बनाना है, आपको वाटर में बेसन को मिक्स मिक्स करके एक आपको थिक पेस्ट बना लेना है। उसको आपको अफेक्टेड एरिया पे लगाना है और दो से तीन मिनट बाद आपको प्रॉपरली वॉश कर लेना है अफेक्टेड एरिया को। अगर आप और ज़्यादा बेस्ट रिजल्ट चाहते हैं तो हफ्ते में आप दो से तीन बार बेसन के जो पैक है उसको यूज़ करिए, बहुत ही अच्छे इसके और जल्दी इसके रिजल्ट्स देखने को मिलते हैं। Next one is aloe vera gel. Aloe vera gel में मिनरल्स और विटामिन्स होते हैं जो हमारे स्किन को लाइटन करने में बहुत ज़्यादा हेल्प करते हैं। आपको क्या करना है, आपको सिर्फ एलोवेरा जेल को लगा देना है और उसके बाद 20 से 30 मिनट बाद आपको उसको सिंपली वॉश कर लेना है। Next one is orange juice and turmeric. देखिए जो टर्मरिक है वो हमारी स्किन टाइटनिंग का काम करता है। तो आपको क्या करना है, आपको ऑरेंज जूस को और जो हमारा ये हल्दी है उसको दोनों चीज़ों को मिक्स कर लेना है। जितना आपको ऑरेंज जूस लेना है उसका आपको तीसरा हिस्सा जो है टर्मरिक का लेना है। ऑरेंज जो जूस जो हमारा है उसमें सिट्रिक एसिड होता है जो हमारा नेचुरल ब्लीचिंग ब्लीचिंग का काम करता है। और आपको इन दोनों चीज़ों को मिक्स करके अपने private part पे लगाना है या फिर कहीं भी आपकी डार्कर स्किन है वहाँ पे लगाना है और उसके बाद दो से तीन मिनट बाद आप उसको धो लेना है। आप इसको हफ्ते में दो बार यूज़ कर सकते हैं। नेक्स्ट जो रेमेडी है वो है हमारी गुलाब जल और चंदन का पाउडर। जो चंदन का पाउडर है वो स्किन को डिस्कलरेशन में हेल्प करता है, साथ ही साथ में जो गुलाब जल है वो हमारी स्किन को मॉइस्चर प्रोवाइड करने में हेल्प करता है। तो सिंपली आपको क्या करना है, गुलाब जल को चंदन के पाउडर में मिला के आपको एक पेस्ट बना लेना है, उसको अफेक्टेड एरिया पे लगाना है और पाँच से दस मिनट रखने के बाद आपको उसको वार्म वाटर से वॉश कर लेना है। And the last remedy is potato. देखिए जो पोटैटो है आपको उसको यूज़ कैसे करना है, आपको एक स्लाइस काटना है पोटैटो का, आपको उसको अफेक्टेड एरिया पे सर्कुलर मोशन में लगाना है। आप पाँच से दस मिनट आप कर सकते हैं ऐसा, और उसके बाद आपको पानी से सिंपली धो लेना है। जो पोटैटो है उसमें ब्लीचिंग एजेंट्स होते हैं जो हमारी स्किन को डिस्कलरेशन करने में बहुत ज़्यादा हेल्प करते हैं। तो ये थे सारे मेथड्स, बहुत ही ईजी home remedies जिनको यूज़ करके हम अपनी स्किन को लाइटर शेड में ला सकते हैं। I hope video आपको यूज़फुल लगी होगी। कमेंट सेक्शन में बताइए अगर आप किसी और टॉपिक के बारे में या इसी से रिलेटेड किसी और चीज़ के बारे में जानना चाहते हैं। Thanks for watching.